इंडिया का जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है वो हिस्टोरिकली एंशिएंट और मिडिवल टाइम में एक इकोटोन की तरह बिहेव करता है। इकोटोन में इसको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जैसे कि एक एनवायरनमेंट में दो अलग-अलग बायोडाइवर्सिटी के मिलने से एक नई बायोडाइवर्सिटी क्रिएट होती है जिसकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होती है, जिसकी स्पीशीज़ अलग होती है, और इसको हम इकोटोन एरिया कहते हैं या इकोटोन बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। कुछ उसी प्रकार नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर पे कई सारे फॉरेन इन्वेजन्स हुए, कई सारे ऐसे फॉरेन इन्वेजन्स हुए जो कि इंडिया के गेट तक आके वहीं पर रुक गए और वहीं पे उनने कल्चरल मिक्सिंग को बढ़ावा दिया। इंडिया के मेनलैंड पार्ट में वो एंटर नहीं कर पाए, इसलिए जो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर है यहाँ पे काफ़ी समय तक वो एज अ बाउंड्री इंडिया की बनी रहे और वहाँ पे अलग-अलग टाइप के लोगों का इंटरमिक्सिंग, कल्चरल इंटरमिक्सिंग होती रही। एंशिएंट टाइम में देखें तो दो बड़े अटैक्स इंडिया पे नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर से हुए थे। पहला अटैक जो था that was under Persian empire. इस पर्शियन एम्पायर को वर्ल्ड का पहला एम्पायर कहा जाता है और इसमें बड़े-बड़े राजाओं के नाम आते हैं जैसे साइरस या फिर आपने नाम सुना होगा जर्क्सीज का। जर्क्सीज वही कैरेक्टर है जो कि एक मूवी जिसका नाम था 300, जिसमें स्पार्टा पर्शियन एम्पायर के अगेंस्ट लड़ते हैं, उसमें जो विलन दिखाया गया है वही जर्क्सीज है ये। और दूसरा जो अटैक होता है that is under Alexander या फिर ग्रीक अटैक होता है अंडर अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर वो आदमी था जिसने एक छोटे से ग्रीक एम्पायर को बड़ा करते हुए, उसको एक्सपांड करते हुए पूरे पर्शियन एम्पायर को ख़त्म करते हुए इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर पे पहुंच गया था। इसलिए कहा जा सकता है कि ये वर्ल्ड का सेकंड एम्पायर भी था या फिर वर्ल्ड का सेकंड इंटरनेशनल एम्पायर भी था। अब अलेक्जेंडर इंडिया के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर तक पहुंच जाता है, वहां पे कुछ राजाओं को डिफीट भी करता है जैसे कि अम्बी, अभिसार और पोरस, परंतु उसके बियॉन्ड मगध की बाउंड्री आ जाती है। मगध एम्पायर जो कि धनानंद के अंदर या फिर नंद डायनेस्टी के अंदर उस समय चल रहा था, वो एक काफ़ी वृहद बड़ा साम्राज्य होता है जिसकी बाउंड्रीज नॉर्थ वेस्ट में पंजाब, ईस्ट में कामरूप, साउथ में अवंती और नॉर्थ में लगभग पाटलिपुत्र, यहाँ तक ये एम्पायर एक्सटेंड करता था। इसके पास बड़ी सेना, काफ़ी सारे हाथी हुआ करते थे, जिसको देखते हुए जो अलेक्जेंडर की आर्मी है उसने आगे बढ़ने से मना कर दिया and they had to move backward. पर जाने से पहले अलेक्जेंडर ने इस नॉर्थ वेस्ट वाले एरिया पे अपने गवर्नर्स को एस्टैब्लिश किया और ग्रीक एम्पायर के अंडर उसको लाया। इसमें माना जाता है कि उसने पोरस, अभिसार और अम्बी तीनों को अपनी अपनी जगहों पर गवर्नर्स बनाया था। अब ग्रीक एम्पायर के इस एक्सपांशन में जो कि इंडिया के नॉर्थ वेस्ट एरिया तक आता था, इसमें काफ़ी सारी अलग-अलग पॉपुलेशंस की इंटरमिंगलिंग होती है, जिसमें पहली पॉपुलेशन तो इंडिया की इंडिजिनस पॉपुलेशन थी जिन पे ऑलरेडी पर्शियन इन्फ्लुएंस था क्योंकि persian invasion पहले हो चुका है और पर्शियन एम्पायर वहाँ पर रह चुका है। सेकेंडली पर्शियन पॉपुलेशन खुद वहाँ पर होगी और तीसरा ग्रीक पॉपुलेशन जिसका इमिग्रेशन अब यहाँ पर होगा। इन तीनों के मिलने से ट्रेड एंड कॉमर्स को काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहन मिला, कल्चरल इंटरमिंगलिंग को काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहन मिला और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्लरिशमेंट क्रिएट हुआ। ये जो इन्फ्लुएंसेस क्रिएट हुए थे इंडिया के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पे, उनको हम एक एक करके देखते हैं। पहला जो इन्फ्लुएंस क्रिएट हुआ यहाँ पे या फिर पहला जो इफेक्ट पड़ा इस एरिया में, वो था नई सिटीज़ की डेवलपमेंट का। ये नई सिटीज़ या तो नई सिटीज़ हुआ करती थी जहाँ पे सैनिक छावनियाँ बैठाई गई होगी, या फिर ये पुरानी सिटीज़ होगी जो कि अलेक्जेंडर का इन्वेजन के बाद फ्लरिश करी, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग प्रकार के लोग आए। अब ये जो सिटीज़ थी इसमें से कुछ थी कंदाहार, जिसको अरकोसिया कहा गया। बाद में एक अलेक्जेंड्रिया नाम की सिटी भी डेवलप हुई जिसको आज बेगराम कहते हैं, शायद पाकिस्तान में आती है। ये सारी सिटीज़ डेवलप हुई और ये सिटीज़ धीरे धीरे करके ट्रेडिंग पॉइंट्स जैसे या ट्रेडिंग सेंटर्स जैसे डेवलप हुई। इन ट्रेडिंग सेंटर्स को यदि हम मिलाते जाते हैं तो वो एक रूट के फॉर्म में भी क्रिएट होती है जो कि बेसिकली पार्ट बन गया आगे जाके सिल्क रूट का। यदि इन ट्रेडिंग सेंटर्स का इंपॉर्टेंस देखना हो तो कंदाहार का एग्जाम्पल बेस्ट है, क्योंकि मुगल टाइम तक ये एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग सेंटर बना रहा। यहाँ पे ट्रेडिंग कारवां आके रुकते थे, यहाँ से काफ़ी ज़्यादा माल एक्सचेंज हुआ करता था। इसीलिए जो कंदाहार है ये मुगल्स और सफाविद एम्पायर के बीच में एक टसल पॉइंट बना रहा। दूसरा जो इफेक्ट हमको देखने को मिलता है वो है आर्ट एंड आर्किटेक्चर में डेवलपमेंट। इसमें सबसे बड़ा एग्जाम्पल जो है that is of Gandhara art. Gandhara art का डेवलपमेंट हुआ जिसमें कि मूर्तियां बनाई गई, बुद्ध की मूर्तियां बनाई गई, क्योंकि ये डेवलपमेंट हुआ बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस के अंदर या फिर महायान बुद्धिज्म के अंदर। यहाँ पे जो बुद्ध की मूर्तियां बनाई गई उसमें काफ़ी ज़्यादा हेलेनिस्टिक आर्किटेक्चर था या हेलेनिस्टिक आर्ट था। हेलेनिस्टिक आर्ट से मतलब है वो ऐसा आर्ट था जिसमें ग्रीक और रोमन एलिमेंट दोनों देखने को मिलते हैं। यदि इस हेलेनिस्टिक आर्ट को इमेजिन करना हो तो आप ग्रीक गॉड्स को इमेजिन कर सकते हो या फिर हरक्यूलिस को इमेजिन कर सकते हो। हरक्यूलिस को यदि इमेजिन करो तो उसको देखो ठीक से, उसके बाल घुंघराले, बॉडी मस्कुलर, वो एक रोब पहना हुआ है, बाकी बॉडी ओपन है, ऐसे इत्यादि बहुत सारे एलिमेंट्स जो ग्रीक या फिर ग्रीको रोमन आर्किटेक्चर को, ग्रीको रोमन आर्ट को बिलोंग करते हैं वो बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर में हमको देखने को मिल जाएंगे। दूसरी एक जो बड़ी आर्ट इन्फ्लुएंस हमको देखने को मिलती है वो है मौर्यन पिलर आर्ट। जो मौर्यन पिलर आर्ट है वो शायद इन्फ्लुएंस्ड है फ्रॉम ग्रीक पिलर आर्ट से। यहाँ पे जो एनिमल फिगर बनता है मौर्यन पिलर आर्किटेक्चर में वो शायद ग्रीक से या ग्रीक आर्किटेक्चर से वो बोरोड है। तीसरी जो मेजर इन्फ्लुएंस हमको देखने को मिलता है वो है फिलोसॉफी रिलेटेड। अलेक्जेंडर के इन्वेजन के कुछ समय बाद महायान बुद्धिज्म का राइज चालू हो जाता है। महायान बुद्धिज्म को यदि हम ठीक से देखें तो महायान बुद्धिज्म में भगवान को पर्सोनिफाई किया गया, कुछ उसी तरीके से जैसे कि ग्रीक गॉड्स को पर्सोनिफाई किया जाता था। इससे पहले बुद्धिज्म में भगवान का कॉन्सेप्ट नहीं था, बुद्ध को भगवान की तरह नहीं देखा जाता था, उसमें मूर्ति पूजा नहीं होती थी। परंतु इस ग्रीक इन्फ्लुएंस के कारण आगे जाके इवन जो इंडो ग्रीक डायनेस्टी आती है और कुषाण डायनेस्टी आती है वो भी सेम इन्फ्लुएंस यहाँ पे क्रिएट करेगी। और इस ग्रीक इन्फ्लुएंस के चलते बुद्ध को भगवान की तरह देखा जाने लग गया। बुद्ध के आर्किटेक्चर गांधार आर्ट में डेवलप हुआ और बुद्ध को पारलौकिक शक्तियां दे दी गई। ये इन्फ्लुएंस था फिलोसॉफी में इस अलेक्जेंडर के इन्वेजन का। चौथी बड़ी चीज़ जो हमको CULTURAL EFFECT में देखने को मिलती है वो है एस्ट्रोलॉजिकल डेवलपमेंट। एस्ट्रोलॉजी हर जगह आपको वर्ल्ड में दिख जाएगी, ये एंशिएंट टाइम से चली आ रही है, आज भी चलती है, आज तो बड़ा बिजनेस बन गया है, पर उस टाइम की एस्ट्रोलॉजी को देखा जाए तो भारतीय एस्ट्रोलॉजी ने काफ़ी कुछ ग्रीक एस्ट्रोलॉजी को इन्फ्लुएंस किया था। ये चार पांच पॉइंट हमको शो करते हैं कि अलेक्जेंडर के इन्वेजन ने किस प्रकार इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर में एक अलग कल्चर को डेवलप किया, जिसको मैंने इकोटोन कहा, और क्यों इस अलेक्जेंडर के इन्वेजन को कई बार कंस्ट्रक्शन इन डिस्ट्रक्शन कहा जाता है। यानी कि वो तो वॉर करने आया था, वो तो डिस्ट्रक्शन करने आया था, पर उसके जाते ही यहाँ पे कंस्ट्रक्शनल एक्टिविटी, कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटी चालू हो गई, काफ़ी नया कल्चर डेवलप हुआ। इन सभी के अलावा एक और बड़ी चीज़ जो यहाँ पर हुई वो थी कि यहाँ से इंडियन हिस्ट्री राइटिंग कुछ हद तक क्लियर हुई। पहली चीज़ जो इंडिया में ट्रेडिशन चला रहा था, या तो वो वेद उपनिषद का था, या फिर धर्मशास्त्र का था, या फिर पुराणों का ट्रेडिशन चला आ रहा था, जिसमें बहुत ज़्यादा हिस्ट्री क्लियर नहीं होती। ग्रीक राइटर्स ने जब इंडिया के बारे में लिखा तो यहाँ पे रिलेटिवली थोड़ी बहुत हिस्ट्री क्लियर हुई। सेकेंडली, जो अलेक्जेंडर के इन्वेजन का टाइमिंग है उससे इंडिया की जो क्रोनोलॉजी है, इंडिया में हिस्ट्री राइटिंग में जो क्रोनोलॉजी है वो कुछ हद तक क्लियर हुई है।